बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव अपना इलाज कराने सिंगापुर जाते हैं, हार्ट का सर्जरी कराने मुंबई के एशियन हार्ट अस्पताल पहुंचते हैं। बिहार के मौजूदा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने आंखों का इलाज कराने दिल्ली जाते हैं। और अब देखिए patna के जिला अधिकारी, जी हां, patna के डीएम जो हैं उन्हें डेंगू हो गया है और डेंगू का इलाज कराने बजाते वो पिछले चार दिनों से patna के और बिहार के सबसे महंगे प्राइवेट अस्पताल पारस में भर्ती हैं। तो ये खुद में एक बहुत बड़ा सवाल है कि आखिरकार जो जनप्रतिनिधि हैं या जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, क्या उनको बिहार के अस्पतालों पर भरोसा नहीं है? यानी बिहार के जो सरकारी अस्पताल हैं जिसका संचालन बिहार सरकार करती है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अब डेंगू की पहले बात कर लेते हैं तो patna के जो डीएम हैं चंद्रशेखर सिंह, वो डेंगू के चपेट में आ गए हैं और खबरें ये आई कि संक्रमित होने के बाद उन्हें Paras Hospital में एडमिट कराया गया, जहां पर खुद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज जनता दरबार के बाद उनसे मिलने पहुंचे हैं और पिछले चार दिनों से प्राइवेट अस्पताल में ही उनका इलाज चल रहा है। हॉस्पिटल से जुड़े सूत्रों के अनुसार डॉक्टर चंद्रशेखर का प्लेटलेट्स जो है वो काफ़ी कम हो गया था और इस कारण एफेरेसिस मशीन से प्लेटलेट्स निकालकर उन्हें चढ़ाया गया। इसके बाद उनके हालत में सुधार आया है और सोमवार यानी आज उनके हालत पहले से अब बेहतर बताई जा रही है। हालांकि इस बारे में जिला प्रशासन जो है उसके द्वारा आधिकारिक जानकारी कोई भी नहीं दी जा रही है, लेकिन ये बात सत्य है कि patna के जो जिला अधिकारी हैं डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह, जो कि नीतीश कुमार के काफ़ी करीबी बताए जाते हैं, वो patna के पारस में एडमिट है, ये पक्की खबर है। अब सवाल है कि बिहार की आबादी लगभग तेरह करोड़ अनुमानित है, अनुमान किया जाता है कि बिहार की आबादी तेरह करोड़ के आसपास है। अगर हम पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं और patna के जिला अधिकारी, इन तीन व्यक्ति को हटा भी दे तब भी आबादी तेरह करोड़ ही रहेगी। सवाल उठता है कि पिछले साल जिस तरीके के मौत का तांडव डेंगू ने patna को दिखाया, patna में सैकड़ों जानें चले गई, इस बार का भी हालात कोई बहुत अच्छा नहीं लग रहा है। अब तक छियानवे रिपोर्टेड केस डेंगू के आ चुके हैं। बांकीपुर जो है वो सेंटर बना हुआ है, कंकड़बाग जो है वो हॉट स्पॉट बना हुआ है, बारिश हो ही रही है। ऐसे में जो लार्वा होता है मच्छर का, वो फिर से पनपने लगा है और धीरे धीरे डेंगू जो है वो अपना काम जो है डेंगू वो दिखा रहा है patna में। patna में लगातार पीएमसीएच और एनएमसीएच की बात करें तो अब तक ग्यारह मरीज ही भर्ती हुए हैं, लेकिन प्राइवेट अस्पतालों में अब तक तीस से अधिक मरीज एडमिट होकर अपना इलाज करा रहे हैं। इसमें बेली रोड पर असियाना मोड़ के पास स्थित एक बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में डेंगू के पाँच मरीज एडमिट हैं।
patna में डेंगू के मरीज पहले नगर निगम के बांकीपुर अंचल के तहत आने वाले इलाकों में मिल रहे थे। इस इलाकों में 30 से अधिक मरीज अब तक सामने आ चुके हैं, लेकिन कंकड़बाग जो है वो हॉट स्पॉट बना हुआ है। तो कुल मिला जुलाकर हर साल 2019 का patna वाटर लॉगिंग हमको याद है, इसमें सैकड़ों जानें चली गई थी डेंगू के चलते। फिर पिछले साल 2022 की बात करें तो patna का शायद ही कोई इलाका होगा जो डेंगू से अनछुआ रह गया था। तो आखिरकार डेंगू क्यों फैलता है, साफ सफाई को लेकर patna नगर निगम क्या कर रहा है, patna म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन क्या कर रहा है, छिड़काव मच्छर को मारने के लिए जो होता है वो क्यों नहीं किया जा रहा। और लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि सरकारी अस्पतालों की कितनी खराब स्थिति है, कितने बदहाल है, आप कह सकते हैं क्या वहाँ पर व्यवस्था है कि किसी भी सरकारी अधिकारी हो या खुद सरकार में बैठे हुए हमारे सीएम हो, पूर्व सीएम हो, विधायक हो, मंत्री हो, कोई भी जनप्रतिनिधि हो जो थोड़ा सा सक्षम है, या कोई ऐसा बिहार का ही रहने वाला जो थोड़ा सक्षम है, जिनके पास पैसा है, वो भूल से भी बिहार के सरकारी अस्पतालों में नहीं पहुंचते हैं। और ये खुद में एक बहुत बड़ा सांकेतिक मैसेज है कि हमारे जो लोग बिहार को चला रहे हैं, चाहे वो अधिकारी हो, नेता हो, कोई भी हो, उनको यहाँ के सरकारी मेडिकल व्यवस्था पर, स्वास्थ्य व्यवस्था पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। और इसका प्रत्यक्ष प्रमाण आप इस बात समझिए कि ये इलाज कराने या तो बॉम्बे जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं, सिंगापुर तक जा रहे हैं, और patna में अगर इनको मजबूरी में एडमिट होना पड़े, आपको याद होगा कि लालू प्रसाद यादव भी जब उनकी तबीयत काफ़ी बिगड़ी थी, जब नीतीश कुमार उनसे मिलने पहुंचे थे 2022 में, तो वो भी पारस में ही एडमिट थे, लेकिन जब मामला यहाँ नहीं संभला तो उन्हें दिल्ली के एम्स रेफर किया गया। और अब patna के डीएम खुद यहाँ के Paras Hospital में एडमिट हैं। अब Paras Hospital कितना महंगा है इसका अंदाज़ा आप जाकर वहाँ पर बस एक बार रेट का इंक्वायरी कर लीजिए तो आपको समझ में आएगा। रूम वहाँ पर तीन तरह के मिलते हैं, डी डिलक्स है, सुपर डिलक्स है, आठ हज़ार से दस हज़ार रुपया एक दिन का टैरिफ है। अब आप ही बताइए कि बिहार जो सबसे गरीब राज्य है उसमें कितने प्रतिशत लोग होंगे जो एक दिन का आठ हज़ार रुपये का खर्च उठा पाएंगे, और अगर नहीं उठा पाएंगे तो फिर उन्हें वही सरकारी अस्पताल में जाना होगा जहां पर इलाज के नाम पर क्या होता है। ये 2022 में हमने देखा, 2019 में हमने देखा और 2020 में कोविड के समय में तो बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था का पोल खुल ही चुका है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।